हेलो बच्चों स्वागत है आपका SRS Learning वे यह आपकी आज की वरक्षीट है 100 नंबर है इसका और जो खिलास है वो फिर्स्ट ग्लास के लिए बेटा अब हम इसको पढ़ना शुक आज हमें क्या है पी साउंट करना है हमें आज क्या है नीलो और पिंकी जो है पप्पी के साथ पार्क में खेल रही थी देर वर मैनी ट्री आराउंड महां पे बहुत सारे ट्री थे दे सो आ नैस्ट और नीम ट्री उन्होंने क्या है एक नैस्ट मतलब गोस्रा देखा कहा पे नीम के ट्री पे ते आल सो आ पीकोक डांसिंग नीम ट्री उन्होंने एक पिकोक भी देखा जो कहा था वो पेड़ के वहीं पे जो है डांस करा था ट्री के पास नीलो टुक पैंसिल और पेपर एंड रो दर पिच्चर और पेपर लिया और वो पिकोक की पिच्चर को ड्रो करने लगी दे एट आ पाइनेपल एंड सम आइ पी एंड साउंड एंड फॉं दो स्टोल जो हमारे हमने हमने जो ये डाग-डाग हवे हैं यह वर्स हमें दुवारे पड़ने हैं पीक की साउंड के लिए हम यह क्या है यह capital P होता है और यह क्या होता है यह small p होता है ठीक है ऐसे एन capital N ऐसे बनता है और small N हमारा ऐसे बनता है ठीक हम दुभाई रिवाइस करते हैं क्या नीलू, pinky, playing, puppy, park, peacock, picture, paper, neem, nest, near, peacock, pencil and pineapple जो हमारे words शुरूरे थे B से और N साउंड से हमने उनको दुबारी रिवाइस कर लिया अब है इन्होंने N बनाना दिखा रखा है कि पहले N के लिए हमें एक डंडा कीचना है ठीक है एक डंडा कीचना है फिर हम दो डंडे कीचने हमें ऐसे फिर इन दोनों को हमें इनके N से मिला देना तो हमारा बन जाएगा N क्या बन जाए है Capital N ऐसे ही हमारा Small P के लिए ऐसे करना है और इसको कर ब कर करना है तो हमारा ये Capital N है ये Small N है और N से क्या बनता है Nail Polish जो Nails पे लगाते है Nose हमारी होती है और N Dolls यह सब क्या होते हैं N से बनता है अब है P, capital P के लिए हमें एक डंडा खीचना है ठीक है फिर इसको यूँ घुमाओ देना है यह है capital P और small P हमारा इसको कहते है पी से क्या के बनता है पोटैटो जिसको आलू बोलते हैं पैरट जिसको तोता बोलते हैं पोपकॉर्ण जिसको फ क्या है अपनी कोपी में इनकी पैक्टिस कीजिएगा पी बनाने की capital P और small P यह भी देखेगा कौन-कौन सी लाइन पर कितनी लाइन पर जो यह है यह आ रहे है कौन सी लाइन पर आपको देखो कि जो capital P है वो शुरू की तीन लाइनों पर लिखावा है और जो आपके small P है वो नीचे से 3 लाइनों पर लिखावा है ऐसे ही एन क्या है हम ओपर जैसे 4 लाइने है ओपर की हम 3 लाइनों पर हम क्या है एन लिखते हैं और small N है जो है हम बीच की लाइन में लिखते हैं हम ठीक है यह आप ध्यान रखेगा नेक्स है हमारा आपके नेम दा पिच्चर गीवन बिलो इस पिच्चर को नाम देना है राइट फर्स लैटर ओव दियर नेम ठीक है यह क्या है नाइन किसे शुरू होता है हमारा एन से हम यहाँ पे एन लिख देंगे ठीक है यह क्या है हमारा पांडा इसके लिए क्या आएग से तो हमारा यह हो गया है ठीक है बच्चो तो यह हमारी आज की वक्षिट है अच्छे लगे हो तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमें यह जुरूर याद रखने कोविड-19 चल रहा है तो हमें टू यार्ड और दो गज की दूरी का हमेशा ध्यान रखना ह है एंड यू सब्सक्राइब मारे चैनल आलसो एंड थैंक थैंक यू फॉर वाचिंग माई वीडियो ठीक है बच्चो आपका बहुत तहरी दिल स्थ शुक्रिया कि आप हमारी वीडियो देख रहे हैं इसके तहरी दिल स्थ शुक्रिया अब हम मिलते हैं आगे की वक्षिट कि साथ बाय बच्चो